अलस्सलाम अलेकुम किस साबक क्रिकटर ने कहा है कि ICC T20 World Cup से काबल मुहमाद आमर्शी से पाकिस्तन टीम में तीन फास्ट बोलोरों के लिए खत्रे की गंटी बाच चुकी है और इसके साथ ही पाकिस्तान टीम ने 14 बरस में 10 T20 कोचिस तबदील कार डाले वो कौन-कौन से कोचिस हैं जो पाकिस्तन टीम में तबदील हुए हैं वो आपको बताएंगे अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्क्राइब कीजिए का और वीडियो को लाइक करेए सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तन के टीम के कोचिस के बारे में पाकिस्तन क्रिकट एक बार फिर तबदीलियों की जर्द में हैं तबतान के साथ कोचिस स्टाफ भी तबदील हो रहे हैं साबक अप्तान राशिल लतीफ ने T20 कोचिस के हवाले से अपनी राए और सोचल मीडिया पर पोस्ट में दिल्चस्प अदादों शमार पेश किया है 2011 से अब तक पाकिस्तान की जनब से T20 इंटनेशनल क्रिकट में 10 कोचेज तबदील किये गए हैं इनमें अब्दुर्ण, ग्रांट, ड्रैडबरन, मिकी आथर, मिस बलहक, मुहमद अफीज, मौसन हसन खान, मौहिन खान, सिकलैन मुश्टाक और वकार यूनस शामल हैं इनमें सबसे जादा पाकिस्तान की फत्वात में मिकी आथर की रहनुमाई में काम्याबी का तनासब 81 शारिया, 18 और सबसे कम कोचेज में मौहमद अफीज का तनासब 20 विस विस रहा पर आप बात करते हैं मौहमद आमर के बारे में सबक रिकटका कहना था कि अमरीका की रियास्त में मौसम बिल्कुल तबदील होता जाता है यहां पाकिस्तानी टीम एक मैच में तीन फास्ट बोलर के साथ भी मैदान में उतर सकती है जिनका उनको फायदा होगा इसे हैं जो वाल्ड कप के दुरान प्लेइंग लेवन का हिस्सा होंगे जब के शहिन शाफ रिद्दी से कप्तान लेनी के बाद मामूलात सही नहीं चार रहे जब उनकी बॉलिंग फार्म भी मतासरकिन नहीं है हो भी सकती है उन्हें साइड लैन लगा दिया जाएगा मुहमद आसिफ ने ये कहा है कि ICC वैल्ड कप के दुरान कॉमिटीक में मुहमद आमर और नसीम शाह मुस्तिकिल टीम का हिस्सा होंगे जब के तीसरे फास्ट बोलर के CSA शहीन अफरीदी और हारस रौफ वसीम जूनियर में मुकाबला होगा नसीम शाह के हवाले से उनका कहना था कि मताथ था कि वो इतनी जल्दी कंदे की इंजरी से इतनी जल्दी नजात हासल कर सकेंगे लेकन उन्होंने पादरी का मुझारा किया और ये कर दिखाया